हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी ठीक होंगे, अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुधीर और आज हम पढ़ेंगे आज हम पढ़ेंगे IGKO का class 4, ठीक है ना। तो class 4 का हम IGKO पढ़ेंगे। चलिए, तो पहला चैप्टर है हमारा Our Body and Health, इनके बारे में हमें पढ़ना है। तो देखिए यहाँ पे जो क्वेश्चन होगा 25 क्वेश्चन है और सारा जो क्वेश्चन है मैं एक ही वीडियो में आपको पढ़ा दूंगा। तो चलिए पहले चैप्टर से शुरू करते हैं, हमारा जो है Our Body and Health. अब देखिए टेस्ट स्किल में क्या किस टाइप के क्वेश्चन है, ये चीज़ें लिखी होती हैं। Body systems, specialist in health care, medical equipment, food and nutrients और हेल्दी ईटिंग एंड कुकिंग। तो चलिए सबसे पहले हम पहले क्वेश्चन से शुरू करते हैं, ठीक है ना, टाइम नहीं ख़राब करेंगे। चलिए पहला नंबर क्वेश्चन है, large intestine is the is the last part of the digestive system, which of the following not a part of large intestine. देखिए हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम का शुरू कहाँ से होता है, हमारा डाइजेशन माउथ से शुरू होता है और ख़त्म कहाँ पे होता है, लार्ज इंटेस्टाइन पे। तो क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि इसमें से ऐसा कौन सा पार्ट है जो हमारे इंटेस्टाइन का पार्ट नहीं है, ठीक है। तो ये है आपका डिओडेनम। तो डिओडेनम जो होता है ये स्मॉल इंटेस्टाइन का पार्ट है। किसका पार्ट है? स्मॉल इंटेस्टाइन का पार्ट है। स्मॉल इंटेस्टाइन का फर्स्ट पार्ट है। देखिए होता क्या है कि जो स्टमक है हमारा ना, इस तरीके से हमारा स्टमक होता है, तो स्टमक से खाना जब आ, हमारे इंटेस्टाइन में जाता है तो सबसे पहले ये डिओडेनम में जाता है, यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन के पहले पार्ट में जाता है, ठीक है ना। अब यहाँ पे क्या क्या होता है, देखिए आपको पता है कि हमारा जो खाना होता है सबसे ज़्यादा एब्जॉर्ब कहाँ पे होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में। तो ये डिओडेनम में क्या क्या चीज़ें एब्जॉर्ब होती हैं, तो इसमें vitamin, minerals, carbohydrate, fats, protein और साथ ही साथ जो वाटर होता है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे एब्जॉर्ब होती हैं, ठीक है ना। जो भी मिनरल्स होते हैं, कार्बोहाइड्रेट होते हैं, ये सारी चीज़ें एब्जॉर्ब होती हैं हमारे डिओडेनम यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन में, ठीक है। बाकी यहाँ पे कोलन, एनस और रेक्टम, ये सभी हमारे लार्ज इंटेस्टाइन के पार्ट हैं। चलिए आगे आते हैं। देखिए हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन लार्ज इंटेस्टाइन से बड़ी होती है, ठीक है ना। अभी वो भी आएगा तो उसके आगे भी उसको भी बताऊंगा। Question number two, question number two आपके सामने है, who among the following test our vision, यानी कि हमारा जो आँख होता है, आँख की टेस्टिंग कौन करता है। मान लीजिए आपको चश्मा बनवाना है तो आप जाते हैं ना, तो जब ऐसा व्यक्ति जो देखता है, जो उसका विशेषज्ञ होता है, तो उसे हम कहते हैं ऑप्टोमेट्रिस्ट, ठीक है ना, यानी कि आँख का विशेषज्ञ। फिर है आर्थोपेडिक, आर्थो वर्ड का मतलब ही होता है हड्डी, तो बोन्स के जो डॉक्टर होते हैं उन्हें कहते हैं ऑर्थोपेडियाट्रिस्ट, ठीक है ना। फिर है डेंटिस्ट, दांत के डॉक्टर, पीडियाट्रिशियन यानी कि जो बच्चों के डॉक्टर होते हैं उन्हें हम पीडियाट्रिशियन बोलते हैं। फिर है three number, which of this can be eaten raw after washing, यानी कि इसमें से ऐसा कौन सा है जिसे हम धुल के और कच्चा भी खा सकते हैं, तो ये है आपका कैरेट यानी कि गाजर। फिर है four number, which of the following not a rich source of carbohydrate, यानी कि कार्बोहाइड्रेट का इसमें से कौन सा सोर्स नहीं है, तो ये है दोस्तों एग। एग में सबसे ज़्यादा आपका क्या होता है, प्रोटीन होता है, ठीक है। अब प्रोटीन में कौन सा प्रोटीन सबसे ज़्यादा इसमें होता है, तो ये होता है एल्ब्यूमिन, ठीक है ना। क्या होता है? एल्ब्यूमिन प्रोटीन होता है और ये होता है लगभग 54% आपका किसमें? एग में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लिखा है ओट्रा ओवोट्रांसफेरिन, तो ओवोट्रांसफेरिन एक तरीके का प्रोटीन होता है और ये आपके अंडे में होता है 12%। तो अगर आपसे कोई पूछे कि इंडिया जो आपका एग होता है वो किस चीज़ का रिच सोर्स है, तो वो है आपका प्रोटीन का, ठीक है ना। चलिए आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर 5 पे। क्वेश्चन नंबर 5 क्या है? Which of the following organ does not secrete any digestive liquid, यानी कि इसमें से ऐसा कौन सा पार्ट है जो कोई भी डाइजेस्टिव लिक्विड नहीं करता। तो ये है आपका ओसोफेगस। ओसोफेगस का मतलब क्या है कि जब हम खाना खाते हैं तो हमारा जो खाना जो गले से लेके हमारे स्टमक तक पहुंचता है वो ओसोफेगस के द्वारा ही पहुंचता है, ठीक है ना। तो ओसोफेगस का यही काम है और साथ ही साथ ये कोई डाइजेस्टिव लिक्विड आपका सिक्रेट नहीं करता है। जो हमारा स्टमक और इंटेस्टाइन है ये आपके डाइजेस्टिव लिक्विड सिक्रेट करते हैं, ठीक है। चलिए अब 6 नंबर क्वेश्चन है, लिखा है which of the, which of these human organ can be transplanted from healthy person to a patient, यानी कि इसमें से ऐसा कौन सा ऑर्गन है जो किसी uh, जो पेशेंट है उसके बॉडी में ट्रांसप्लांट किया जा सकता है, ठीक है ना। मान लीजिए किसी की किडनी खराब हो गई तो उसको नई किडनी लगा दी जाती है, ठीक है ना। तो यहाँ पे ट्रांसप्लांट का मतलब यही है, ठीक है, किसी स्वस्थ व्यक्ति के बॉडी पार्ट से निकाल के किसी पेशेंट को लगा दी जाती है। तो यहाँ पे ये आपका है लीवर, लीवर भी ट्रांसप्लांट कर दिया जाता है, ये है किडनी, किडनी भी ट्रांसप्लांट कर दिया जाता है, साथ ही साथ हार्ट भी ट्रांसप्लांट कर दिया जाता है। तो यहाँ पे तीनों की तीनों चीज़ें आपकी ट्रांसप्लांट की जा सकती हैं किसी पेशेंट को, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ दीज. चलिए अब ये क्वेश्चन नंबर 6 तक तो दोस्तों हमने पढ़ लिया, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 7 पे। चलिए क्वेश्चन नंबर 7 क्या है? Oil, ghee and butter are the rich source of. तो देखिए जो ऑयल होता है, घी होता है, बटर होता है, ये सब किसके अच्छे सोर्स हैं, तो ये हैं आपके फैट्स के। 8 नंबर क्वेश्चन है which of the following step incorrect, यानी कि कौन सा इसमें गलत है। देखिए कई बार क्वेश्चन क्या होता है, इनकरेक्ट वाले में हम करेक्ट वाला करके चले आते हैं, तो बहुत गलती होती है। क्वेश्चन ध्यान से पढ़िए, इनकरेक्ट पूछा है कि करेक्ट पूछा है। ईट बैलेंस मील, बिल्कुल ठीक बात है, हमें बैलेंस डाइट खाना चाहिए जिसमें जो भी हमारे मिनरल्स, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स, विटामिन होते हैं वो सारी चीज़ें हमें बैलेंस में लेनी चाहिए, ठीक है, ये सही है, ये गलत नहीं है। We should always eat food which is kept open, यही गलत है। खाना हमेशा बंद खाना चाहिए, यानी कि क्लोज फूड होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि वो चारों तरफ आपका खुला हुआ, उसमें मक्खियाँ बैठ रही हैं फिर आप उसे खा रहे हैं तो आप बीमार पड़ सकते हैं, तो ऐसे ही चीज़ों को हमें नहीं खाना चाहिए, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे आते हैं growing children should be eat rich in protein. देखिए जो बच्चे होते हैं उनको सबसे ज़्यादा प्रोटीन की ज़रूरत होती है, बिल्कुल ठीक बात है, ठीक है ना। और ईट वेल कुक्ड फूड, यानी कि मतलब जो खाना होना चाहिए वो अच्छी तरीके से पका होना चाहिए, वो खाना हमें खाना चाहिए, बिल्कुल ठीक बात है। तो यहाँ पे गलत क्या दिखा था, option number B. 9 number question है which of the following not used as preserving food, यानी कि इसमें से ऐसा कौन सा है जिस जो हम फूड को प्रिजर्व नहीं करते। तो ये है आपका वाटर, ठीक है ना। वाटर डाल के हम किसी भी चीज़ को प्रिजर्व नहीं, प्रिजर्व का मतलब ये होता है कि कोई ऐसी चीज़ जिसको हम काफ़ी दिन तक बचा के रख, जैसे अचार होता है, अचार में आप सिरका डाल देते हैं या तेल डाल देते हैं, ठीक है ना। आपने कोई बहुत सारी टॉफ़ियाँ खाई होंगी जिसमें शुगर लगा रहता है, तो वो सब क्या प्रिजर्वेटिव का काम करते हैं, यानी कि किसी भी चीज़ को सड़ने से बचाती हैं, ठीक है। तो विनेगर भी यूज़ किया जाता है आपका इसीलिए, ठीक है। चलिए आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे। क्वेश्चन नंबर टेन है, which of the which of these food nutrients give us maximum energy and help us to stay warm, यानी कि इसमें से ऐसा क्या है जो इस, जिसको हम खाने से हमारी बॉडी में एनर्जी और साथ ही साथ गर्मी भी रहती है, तो ये है हमारा क्या, फैट्स, ठीक है ना। कार्बोहाइड्रेट क्या करता है, एनर्जी प्रोड्यूस करता है। प्रोटीन से हमें क्या होता है, बॉडी बिल्डिंग, यानी कि हमारी जो सेल्स होती हैं उसको बनने में हेल्प करती है। फिर है मिनरल्स, मिनरल्स का काम क्या है, ये आपका होता है बोन्स और स्किन जो हमारी होती हैं, ठीक है ना, उनको ब्लड सर्कुलेशन में, इन सारी चीज़ों में हेल्प करता है आपका क्या, मिनरल्स। इलेवन नंबर क्वेश्चन, चलिए इलेवन नंबर क्वेश्चन क्या है दोस्तों, इलेवन नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, which of the following is the correct recording the person who suffering from the cardiac problem. देखिए कार्डिक वर्ड कहीं पे भी आ जाता है तो ये है आपका रिलेटेड किससे है, हार्ट से रिलेटेड है, ठीक है ना। चलिए तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, option number C, heart problem, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, देखिए ये आपका कौन सी मशीन है, तो इस मशीन का नाम है स्फिग्मोमैनोमीटर। तो स्फिग्मोमैनोमीटर से हम क्या करते हैं, अपने जो हमारी बॉडी होती है बॉडी का ब्लड प्रेशर हम मेज़र करते हैं, तो इसे हम कहते हैं स्फिग्मोमैनोमीटर, ठीक है ना। चलिए आगे आते हैं। देखिए हमारा ब्लड प्रेशर 80 और 120 के बीच में होना चाहिए, ठीक है ना। ये भी आप ध्यान में रखिए, कभी-कभी पूछ लिया जाता है ये भी, तो आप ध्यान रखिए 80 से 120 के बीच में होना चाहिए, ठीक है ना। अभी आप छोटे क्लास में हैं, बड़े क्लासेस में जाएंगे तो मैं इसको और डिटेल में बताऊंगा कि 80 और 120 क्या होता है, ठीक है ना। सिस्टोल और डायसिस्टोल होता है, तो वो सब अभी आपको जानना ज़रूरी नहीं है, आप class 4 में हैं, इतना ही जानिए कि ब्लड प्रेशर आपका 80 से 120 के बीच में होना चाहिए, ठीक है। और इस मशीन से हम ब्लड प्रेशर नापते हैं, ठीक है। चलिए स्फिग्मोमैनोमीटर इस मशीन का नाम है। थर्टी नंबर, डिहाइड्रेशन क्या होता है, हाइड देखिए हाइड्रे हाइड्रा वर्ड कहीं पे भी आ जाए हाइड्रेशन, तो इसका मतलब होता है पानी, तो डी का मतलब क्या होता है, जब पानी हम बाहर निकाल देंगे, डी का मतलब क्या है, उसका उल्टा हो गया, यानी कि हाइड्रेशन का मतलब पानी और डिहाइड्रेशन का मतलब removing water from the food, ठीक है ना। तो इसका आंसर हो जाएगा option number D, removing water from the food, ठीक है। चलिए fourteen number, which of the following the an artificial device use to regulate heart beat. Heart beat के लिए हम क्या डिवाइस कौन सी लगाते हैं, तो ये थी पेस मेकर, ये एक तरीके की इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो हमारे हार्ट में फिट की जाती है, ठीक है ना। ये क्या करता है कि हमारी जो हार्ट बीट है उसको रेगुलेट करता है। फिर है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ से क्या करते हैं, जो हमारी हार्ट होती है, हार्ट की क्या गति है, क्या स्पीड है, किस तरीके से ये कर रहा है, ये सारी चीज़ें हम इसमें देखते हैं, ठीक है। अल्ट्रासाउंड बॉडी के इंटरनल पार्ट्स में अगर आपकी कोई प्रॉब्लम है उसको चेक करने के लिए अल्ट्रासाउंड मशीन का हम यूज़ करते हैं। स्टेथोस्कोप आप देखते हैं डॉक्टर अपने कान में लगा के इस तरीके से आपके पेट में लगाता है और आप चेक करता है क्या हार्ट बीट, तो उसे हम कहते हैं स्टेथोस्कोप, ठीक है ना। स्टेथोस्कोप की खोज किसने की थी, रे रे लेनेक ने, ठीक है ना, रे लेनेक ने, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा।
चलिए, जो अपने गले में डॉक्टर लटकाए रहते हैं ना, ये इसी को स्टेथोस्कोप कहते हैं, ठीक है। चलिए, which part of the tooth contain blood vessel and nerve. देखिए जो हमारा, अ, दांत होता है, दांत में ये पूछ रहा है कि दांत में तीन पार्ट होते हैं, इनेमल, डेंटाइन और पल्प। तो कौन सा ऐसा पार्ट है जिसमें हमारी नसें जुड़ी होती हैं? तो ये होता है आपका पल्प। क्या होता है? पल्प, ठीक है ना। चलिए, दांत का सबसे ऊपर का पार्ट जो होता है यहाँ पे, उसे हम कहते हैं इनेमल, ठीक है ना। उसके जस्ट नीचे होता है डेंटाइन और सबसे नीचे होता है आपका पल्प। तो पल्प क्या होता है? हमारी जो नसें होती हैं उनसे ये जुड़ा होता है, ठीक है ना। चलिए आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर 16 पे। क्वेश्चन नंबर 16 आपके सामने है, which component of our diet help in maintaining constant body temperature और बॉडी। तो देखिए हमारे बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन कौन करता है? तो ये होता है आपका वाटर, ठीक है ना। क्या होता है? वाटर। देखिए यहाँ पे एक वर्ड लिखा है रफेज। रफेज का काम क्या है? ये हमारे डाइजेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो रफेज हम यानी कि फाइबर रेशे, तो ये हमको कहाँ से मिलते हैं? ज़्यादातर ये हमें फ्रूट्स से मिलते हैं। तो फ्रूट्स का सेवन हमें करना चाहिए जिससे हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम ठीक रहे। 17 number question, which of this the method of cooking. यहाँ पे कुकिंग क्या है, कुकिंग का मेथड यहाँ पे कौन सा है? तो यह है रोस्टिंग। क्या है? रोस्टिंग, ठीक है ना। जैसे आप रोस्टेड चिकन खाते हैं, ठीक है ना, कोयला होता है, कोयले के ऊपर आ, यहाँ पे आग जलती रहती है और इसको इस तरीके से एक डंडे में लगा के घुमाया जाता है, तो ये इसे क्या कहते हैं? रोस्टिंग कहते हैं, ठीक है। तो ये है method of cooking. 18 number, which of these the food items in rich in starch, a type of sugar. तो ये क्या है, इसमें क्या होगा? तो स्टार्च में कौन सबसे ज़्यादा होता है, किसमें होता है? तो ये होता है दोस्तों ब्रेड में, ठीक है ना। किसमें होता है? ब्रेड में, ठीक है। और which of the following organ does not eliminate waste from our body. इसमें से ऐसा कौन सा पार्ट है जो हमारे बॉडी की जो वेस्ट है उसे बाहर नहीं करता? तो है ओसोफेगस। ओसोफेगस का काम क्या है? अभी आपने पढ़ा था पहले ही क्वेश्चन में कि वो हमारे गले से लेके हमारे स्टमक तक जो खाना जाता है उसको ट्रा-, उसको ट्रांसपोर्ट कौन करता है? ओसोफेगस, ठीक है ना। किडनी, ठीक है ना, किडनी क्या करती है? हमारे ब्लड को साफ करती है। लंग से हम सी ओ टू का एक्सचेंज होता है और स्किन से हमारे पसीना निकलता है जो हमारा वेस्ट होता है, ठीक है ना। चलिए समझ में आ गया। चलिए 20 number, a person who smoke damage. देखिए कोई व्यक्ति अगर स्मोक करता है, स्मोकिंग करता है तो उसके लंग्स क्या होंगे? खराब होंगे, ठीक है। चलिए आगे आते हैं। 21 नंबर क्वेश्चन पे हम लिखेंगे अनस्क्रम्बल है तो पहले इसे हम लिख लेंगे। इसका स्पेलिंग क्या बनेगा? R O U G H A ji E, roughage, ठीक है ना। तो roughage it is not a nutrient, ये न्यूट्रिएंट्स है तो पहले ये गलत दे रखा है, ठीक है ना, ये गलत लिखा हो, इनकरेक्ट आपको बताना है। फिर लिखा है इट प्रोवाइड्स अस एनर्जी, क्या ये हमें अवॉइड, देखिए लिखा है it is not a nutrient, ये न्यूट्रिएंट नहीं है, बिल्कुल ठीक है, ये न्यूट्रिएंट्स नहीं है रफेज, ठीक है ना। It is not digested in our body, ठीक है ना, ये हमारे बॉडी में डाइजेस्ट हो जाता है और डाइजेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प भी करता है, ठीक।
ठीक है, चलिए तो यहाँ पे इनकरेक्ट बता दो ना, यानी कि गलत क्या देख रखा है। तो इससे, इसको खाने से हमें कोई एनर्जी नहीं मिलती है, ये सिर्फ क्या करता है, हमारे बॉडी की जो डाइजेशन है उसमें ये हेल्प करता है, ठीक है ना। चलिए आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पे। ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन है, is the smallest bone while the dash is the largest. देखिए हमारी जो सबसे छोटी बोन होती है उसे हम कहते हैं स्टेपी, ठीक है ना, ये हमारे ईयर में होती है। और फीमर, फीमर हड्डी कहाँ पे होती है, ये जो आपकी जांघ की हड्डी है ना, ठीक है ना, घुटने के ऊपर वाली जो हड्डी है ना जांघ की, ठीक है ना, वो उसे कहते हैं फीमर, ठीक है। तो स्टेपी और फीमर ये सबसे छोटी हड्डी है, स्टेपी और फीमर हमारी सबसे बड़ी हड्डी है, ठीक है ना। चलिए आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पे। इनकरेक्ट यहाँ पे बताया है डर्मेटोलॉजिस्ट कैसे कहते हैं, जो स्किन के डॉक्टर होते हैं, बिल्कुल ठीक है। न्यूरोलॉजिस्ट जो किडनी के, नहीं, किडनी के डॉक्टर को हम नेफ्रोलॉजिस्ट कहते हैं, और जो न्यूरोलॉजिस्ट होते हैं वो आपके ब्रेन, ब्रेन सेल्स के आपके डॉक्टर होते हैं, ठीक है ना, ठीक है ना। नर्वस सिस्टम यानी कि ब्रेन के डॉक्टर होते हैं, यानी कि आपकी नर्वस सिस्टम देखते हैं, स्पाइनल कॉर्ड देखते हैं, इन सभी के डॉक्टर को न्यूरोलॉजिस्ट कहते हैं। फिर है आपका, तो यहाँ पे गलत क्या दे रखा है, ऑप्शन नंबर बी। फिर है ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट, आई के डॉक्टर होते हैं, बिल्कुल ठीक बात है। पीडियाट्रिशियन बच्चों के डॉक्टर, बिल्कुल ठीक बात है। तो यहाँ पे गलत क्या था, न्यूरोलॉजिस्ट, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर आते हैं ट्वेंटी फोर पे। ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन क्या है, सेलेक्ट द करेक्ट स्टेटमेंट. यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट क्या है, या आपको dentine is the hardest substance in our body, नहीं ये गलत दे रखा है, ठीक है ना। हमारे बॉडी का सबसे हार्डेस्ट पार्ट क्या है, इनेमल, ठीक है ना, इनेमल है। फिर है B number, floss a yellow sticky layer form the germs on the teeth. तो जो हमारे दांत होते हैं, दांत पे पीलापन जो आता है उसे हम प्लाक कहते हैं, P L A Q U E, ठीक है ना। फिर है pickle, pickling is the best way to preserve the milk product. क्या पिकलिंग नहीं, अगर मिल्क को हमें प्रिजर्व करना है तो उस प्रोसेस को हम कहते हैं पाश्चराइजेशन। क्या कहते हैं, लुई पाश्चर ने इसको स्टार्ट किया था, ठीक है ना। तो लुई पाश-, पाश्चराइजेशन कहते हैं, ठीक है, ना कि हम पिकलिंग कहते हैं, ठीक है। फिर है डी नंबर, ठीक है ना, डी नंबर। तो देखिए सी नंबर भी आपका गलत दे रखा है, ठीक है ना, ये भी स्टेटमेंट गलत, ये भी स्टेटमेंट गलत, और ये भी स्टेटमेंट गलत, पाश्चराइजेशन। डी ऑप्शन पे आते हैं, लिखा है electrocardiograph record the electric activity of the heart. तो बिल्कुल ठीक बात है, ऑप्शन नंबर डी। अभी आपने इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ के बारे में पढ़ा था कि मैंने बताया था उसकी जो बीट्स होती हैं वो किस तरीके से चलती है, इसको कौन मेजर करता है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पे, सिमरिंग। सिमरिंग का मतलब क्या होता है, cooking below the boiling point, उसे हम क्या कहते हैं, सिमरिंग बोलते हैं, ठीक है। फिर है पोचिंग। पोचिंग क्या होता है, cooking in water at low temperature, यानी कि किसी भी चीज़ को हम प-, पानी में पका रहे हैं, साथ ही साथ उसका जो टेम्परेचर है वो कम है, ठीक है। स्टीम यानी कि भाप, भाप में हम क्या करते हैं कि जब कोई चीज़ बॉयल होती है उसमें हम कोई चीज़ को कुक करते हैं, तो इसका ऑप्शन क्या बन रहा है, थ्री थ्री वन टू, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है ना, क्या बन रहा है, ऑप्शन नंबर डी। तो दोस्त ये वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है। साथ ही साथ आपको इन्फॉर्मेशन देखिए, जैसे अभी मुझे यूट्यूब से उतने पैसे नहीं मिलते, दो तीन महीने पे मिलते हैं, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है और आप मेरी कुछ हेल्प करना चाहते हैं, ठीक है ना, पाँच रुपये दस रुपये आप जो मर्जी में आप अपना भेज सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं। और नहीं भेजना चाहते तो कोई बात नहीं है, आप अपनी इच्छा के अनुसार भेज सकते हैं। यहाँ पे ये मेरा गूगल पे नंबर है seven double zero seven nine eight nine one six four, ठीक है ना। आप देखेंगे तो वहाँ पे मेरा नाम सुधीर दिखाएगा, ठीक है। तो अगर आप सेंड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, कोई ज़बरदस्ती नहीं है। चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। वीडियो आपको कैसा लगा ये आप कमेंट में लिख के बताइएगा। चैप्टर नंबर टू है हमारा प्लांट्स एंड एनिमल्स।